Welcome back to my channel legal help in Hindi. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट सेक्शन 138 ये धारा चेक बाउंस होने के लिए डील करती है। दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे कि जब भी कोई चेक बाउंस होता है तो बैंक एक रिटर्न मेमो आपको सेंड करती है और उस रिटर्न मेमो पर बैंक अपनी मुहर लगाती है। पर तब क्या हो जब कोई चेक बाउंस होता है और बैंक रिटर्न मेमो भेजती है और उस पर अपनी स्टैंप लगाना भूल जाती है, तो, तो ऐसी कंडीशन में क्या सेक्शन 138 के तहत जो मुकदमा चल रहा है वो अमान्य हो जाएगा? कुछ इसी तरह का मामला आया दिल्ली हाई कोर्ट में। आज हम बात कर रहे हैं case Guneet Bhasin versus state of Delhi NCT case के बारे में। इस केस की सुनवाई जस्टिस सुधीर कुमार जैन की बेंच कर रही थी। कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि एनआई एक्ट में ना तो धारा 138 और ना ही सेक्शन 146 किसी भी विशेष प्रकार के चेक रिटर्न मेमो के बारे में बात करते हैं। कोर्ट ने आगे ये भी कहा कि चेक रिटर्न मेमो एक डॉक्यूमेंट नहीं है जिसे कि 1891 के बैंकर्स बुक्स के एविडेंस एक्ट के सेक्शन 4 के तहत कवर किया जाना चाहिए। याचिकाकर्ता का इस केस में कहना था कि इस केस में जो चेक रिटर्न मेमो पेश किया गया है उस पर किसी भी तरह की बैंक की सील या फिर निशान नहीं लगा हुआ है, इसलिए इस केस को डिसमिस कर देना चाहिए। इस बात पर जस्टिस सुधीर कुमार जैन की बेंच का कहना था कि बैंक की किसी भी ऑफिशियल स्टैंप के बिना अगर कोई चेक रिटर्न मेमो दिया जाता है तो वो मामले को अवैध नहीं बनाता है। चेक रिटर्न मेमो चेक के डिसऑनर होने पर चेक देने वाले को बैंकर के द्वारा उसी सूचित करने का एक मेमो होता है। इसलिए दिल्ली हाई कोर्ट ने इस केस में अपना अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि चेक रिटर्न मेमो में बैंक के स्टैंप ना होना निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के सेक्शन 138 के तहत मुकदमे को खारिज नहीं बनाता है। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।